कि उपर लड़किया कोचिंग पढ़ रही है और नीजे शराप के ठेके खोले जा रहे हैं तो अपनी बेटी को लाइन में लगाएं फिर हमारी मातर शक्ति लाइन में लगेगी कि आप पता के इजरिवाल की भी भी दारू पीती हो इसलिए उन्हों ने चोड़ दिये लगातार हमारा इस अंगर जारी रहेगा जब तक दिली के हर एक ठेका बंद नहीं होगा कुल संगर्ज कर रहे हैं सब की जहाच हो रही है और यह सब ठेके एक दिन बंद होंगे हम आगे आने वाली पीडियों को बचाने का काम करेंगे तो मैं समझता हूं दिली की जंता भी आज हमारे साथ है हम सब जानते हैं कि अर्विंद केजरिवाल ने पैसे के लालत में पुर्वान चल मौर्चा चिला मयूर भियार बुरली भाईया चलता जाम जानूरी है प्रणी के लाईब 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 के लाई रपेजरी औरेन प्रना मिलेटारों रपेजरी औरेनि इन प्रेट पृटमर दो!! वेजरी माल रपdoes है!!! वेजरी माल रप Sw been! वेजरी माल!! वने खळमाल। वेले र connection और देख रहें किस तरह का हो जोम है यहां पर आदेश गुपता और दुली प्रदेश दोनों आप बहुत बड़ी है देखिए आज दिल्ली के अंदर चक्का जाम किया गया और दिल्ली सरकार की नई शराब नीती जो दिल्ली को बरबाद और खराब करने की नीती है जिसमें केजरिवाल सरकार दिल्ली में हजारों ठेके रहाइसी इलाकों में रेजिडेंशियल इलाके हो दार्मिकिस्थल के पास पास हो इस्कूल के आस पास हो गाओं के अंदर अनुत्राइस कालोनी में खोले जा रहे हैं और दिल्ली में आज हजारों की संख्या में जब सराब के ठेके खोले जा रहे युवाओं को महलाओं को मजदूरों को सराब की नसे में जोकने के लिए जो केजरिवाल सरकार ने नई जीती लाए हैं उसका विरोध करने के लिए आज भारती जनता पार्टी के कारिकरता दि इसी भी कीमत पर यह चक्का जाम जो किया है आने वाले दिनों में हम बड़ा अंदोलन करेंगे दिल्ली के मुख्य मंत्री को मंत्रियों को घर से नहीं निकलने देंगे जब तक दिल्ली सरकार नहीं सराब नीटी को वापस नहीं लेती अधेशी दिल्ली से लेकर यूपी इंबुलेंस का ध्यान रखता है हमने नागरिक सुविदाओं का ध्यान रखता है और जो जिल लोगों को तकलीफ हुई है अगर एक दो घंटे की तकलीफ है के हम आगे आने वाली पीडियों को बचाने का काम करेंगे तो मैं समझता हूं दिल्ली की जनता भी आज हमारे एक अगयां तक्लित का ध्यां करते हैं और दिल्ली में हजारों ठेके खोलत का दिया तु ka LO काम नहीं किया केजरिवार सहाब दिल्ली के लिए आपने हजारों ठेके खोल दिये लोगों को सही से सराब मिले ये इसलिए आपको गद्धी पर नहीं बिठाये गया था आपको कुर्सी इसलिए दी गई ताकि आप दिल्ली में विकास करे और दिल्ली की जो नई सराब आने वाले दिनों में यह आन्दोलन जब तक जारी रहेगा जब तक सराब नीनिती वापस नहीं ले लें लेड़े लिकी शराब जो अरविंद के नितीया उसके विरोध में पूरी दिल्ली में चक्क आदाम था हम सब जानते हैं कि अरविंद के दिल्वाल ने पैसे के लालत म पूरी दिल्ली को नसे में जोंक दिया है अगला देखे हम हमारा भार्चनता पार्टी का दिल्ली की जितने आर्ट डॉब्लय किर्टन मंडलिया हैं मार्किट एस अबकारी निति का विरोध कर रही है और यह रोज जहां भी ठेके खुले हैं करीबन जब तक अर्विन केजरिवाल अपकारी निति वापस नहीं लेंगे तब तक भारतिय जनता पार्टी दिल्ली भर में संगर्ष करती रहेगी तरह से महिलाओं का आप देख रहे हैं बहुत ही जादा इसमें विरोध भी हम प्रगट कर रहे हैं और दिल्ली के जो मुख्य मंतरी ने जो नीतियां अपनाई हैं वो कहने चले थे कि इसको हम पैरेस और लंदन मनाएंगे लेकिन उन्होंने तो इसको शराब की नगरी बना हैं कि शराब के ठेके बंद हो ठेका ठेका जो है वो बिल्कुल इनलीगल था और सारे नियम काईदे कानून को ताक पर रख कर गया ठेका खोला गया था बिल्कुल संगर्ज कर रहे हैं सब की जाच हो रही है और यह सब ठेक एक दिन बंद होंगे आज तो चक्का जाम है आगे आप देखेगा कि दिली की एक-एक के जिरिवाल सरकार के मंत्री जितने हैं और खुद के जिरिवाल के घर पर हम लोग उनको अंधर कर देंगे और र कानलीगल नहीं खुलेगा देखिए दिली के जनता के हित में उन्होंने कहा था कि हम साफ पानी देंगे दिली के जनता के हित में सीवर देंगे लेकिन उन्होंने साफ पानी और साफ सीवर के बदले उन्होंने जनता को दारू पुलाने का काम कर रहा है भारतिय जनता पार् लगातार हमारा ये संगर जारी रहेगा जब तक दिली के ठेका बंद नहीं होगा जाहां वो भविश्य की बात करते हैं वहीं वो बच्चों के हाथों में दारू की बॉटले दे रहें ठेके खौलके क्या सही है क्या यही हमारे देश का जो दारू में पीके दो लड़कता फिरे हैं पानी फिरी जल की के नाम पर उन्हें दारू फृC और आज वो बच्चों को रोजगार के नाम पर दारू का ब्रैंड एमिस्टर बनाने की बात करते हैं एक तरह मेंटोर चुन रहे हैं और दूसरी तब दारू के ब्रैंडिंग के लिए बच्चे को जाब ओफर कर रहे हैं परसेंट का छूट देने को जो कहे हैं तो अपनी बेहन बेटियों की शराब के दुकानों में अज महिलाएं शराब से वैसे ही कितनी परिशान है गांगाओं में ठेके बंद किये जा रहें दिल्ली के अंदर 840 दुकाने एक ही दिन में खोल दिये और 30 परसेंट का छूट दे मेरे महिलाओं के लिए मैलाओं के लिए सोचा तक तो देह नहीं सके दिल्ली में नहां पानी तेसके गली गंता पानी देंश ऑर कॉछ और कॉछ काम करना हो तो तो शोट देन शरम आनी चाहिए इनको एक यहांद ही के नहीं देना जो मैलाएं भी हैं और बच्चे भी प्रोविस सभी मिलकर एक पुर्जोर ब्रोथ बहुत जोरदार ब्रोथ यहां पर किया चक्का जाम किया आज की जो शराब आज का जो कारेकरम है भारते जंता पार्टी ने जिला मयूर विहार ने अनुसुच चाहती मोर्चे की और से समस् युवाओं को उनका माटनेशन से भटकाना चाहते हैं आप ये देखिए कि दिल्ली में 200 ठेकों से साड़े 800 ठेकों में परिवर्तन करके दिल्ली को महिलाओं को बड़ी संक्या मैं सुरुषित कर रहे हैं और शराब की नीती से भविश से युवाओं का भरबाद हो रहा है बिल्कुल असर पढ़ना चाहिए इतने पूरी दिल्ली के भारती जनता पाटी के कारी करता ने ये संघर्स किया है दिल्ली चक्का जाम किया है और हम केजरी वाल सरकार तक ये बात पहुचाना चाहते हैं यो कहते हैं कि हम पिंक ठोका खोलेंगे जिसमें महिलाओं लाइन कि तीस परसेंट डिसकाउंट मिलेगा मैं उनसे ये कहना चाहता हूं पहले वह अपनी पत्री और बेटी को लाइन में लगाएं फिर हमारी मातर शक्ति लाइन में लगेगी कैसा लगेगा और उनको यह हम बता देना चाहते हैं ये तो सांकेतिक है अगर उन्होंने शराब क थेक अपकारी नीती का अगर उन्होंने कानून वापस नहीं लिया तो भारतिय जंतापार्टी का हर कार्यकरता उनके घर में जाके बैठेगा धर में चहनता पाइटी जिला मैयूर विहार ने तरणना प्रेटेशन किया और मैं यह कहना किया था और केजी वाल ने आठ सो पचास दिल्ली में ठेके खोल दिये यह बड़े दुर्वाग्य की वाद है कि ऐसा मुख्यमंत्री हमारे बीच में आ गया है जो जनता से घिलबा करा हो हमारी मात सकती जिसको लक्षमी काई गदा उसको सराब उसको सराब के ठेकें के लिए लाइन में लगा दिया जिस पर 30% का डिसकाउंट दे रहा है वह और ऐसी सराब ने थी कि हम निंदा कर नहीं गलत बात है महीला के इसलिए खुले हैं वो मोदी जी मोदी जी तो पिंक सोचाले खो सिसक्त की करोन दे हैं घर घर में खाने के लिए लोगों करोना से लोगों के रोजगार नहीं इतने पर शांद है और इतना जिम्रहान बहुत बोल के तुम ठेकें हो हम ठेकें बिल्कुन हम भारत की नारी ंपूल नहीं चिंगा रहे टूर चूरो हो जाएगा जूट देने से वारत पता कर दो और भी पुटेगी क्योंकि वो इसो लिए उसको बाद में भी पिठे पॉलते हैं मन् along कर और यहां सो कुछ हिंगे और यह पता यह क्या है और तो पिटेंगी नहीं तो क्या करेंगी उपर लड़किया कोचिंग पढ़ रही है और नीचे शराब के ठेके जरूरी नहीं हमें स्कूल जरूरी है हमें अच्छी टीचर जरूरी है आपने देखा कि महिलाओं में कितना आक्रोश है और कितना इसराब की नीती को लेकर के विरोध है तो मैं मैं भारते जिन्ता पाइटी के और से और सभी दिल्ली के वासियों की और से अरविंद केजरी वाल से हम दरकास्त करते हैं कि ये अशराब की ठेके बंद किये जाएं और दिल्ली के युगाओं का भविशे खत्रे में ना डाला जाएं झाला जाएं